नमस्कार दोस्तों अमरे जेनरल में आपका स्वागत है आज इस वीडियो में हम रिवियो करेंगे एस फाइल एक्स्प्लोरर फाइल जो की फाइल मेनेजर रहें एंडूइड के लिए ज्यादे तर एंडूइड के स्मार्टफोन में फाइल मेनेजर बिल्ट इन ही आता है ले का फीचर कैसे वर्ग करता है वो सब हम इस वीडियो पर देखेंगे यहां पर डायर्क लिए आपको देखा देता है कि इंडरान मेंबरी नहीं है और उसमें से यूज में है लोगर यह जो फीचर है वो इसमें कौन-कौन से मतलब अभी आपके डिवाइस में एंट्री पर यह कोई नहीं फाइल बनी है यह फिर से तो वो सब यहां पर 12 मिन पे लिए फाइल बनी थी 13 मिन पे लिए फाइल बनी थी यह से पूरा डिटिल दिखा देगा कि सुबह इसले के साम तक आपके डिवज में क्या क्या आ या कोई वाट्सप में ही में जाई है तो भी वो यह वी कर सकते हैं, सेव करेंगे तो यह टेक्स फाइल में सेव हो जाएगी, सिमिलरली यह cleaner है, यह junk file clean करने के लिए यह features है, usually हम क्या करते हैं, कि कोई हमारे smartphone में कोई catch या ऐसा कुछ है, तो उसे clean करने के लिए catch cleaner या ऐसा कोई app यूज करते हैं, लेकिन यह app में वो भी include है, कि अपने device में जो भी catch रहता है, उसको directly यहाँ से, वो file manager में से clean कर सकते हो, जितने भी आपने apps इंस्टॉल की होगी अपने device में, वो सारी application का list यह आप पर दिखाई देगा, और अच्छी बात ही है कि आप किसी file भीजना चाहो तो वो भी भी सकते हो, उसको directly यहाँ से install कर सकते हो, उसको log करना हो तो log कर सकते हो, या फिर उसको, किसी को send करना हो, वो file को via bluetooth यह ऐसा कुछ तो वो भी आप कर सकते हो, image, music और movies, यह तो सब common file manager में आता है, जो कि image पर क्लिक करेगे तो जितने image mobile में है वो दिखा देगा, music पर क्लिक करेगे तो जितने music available है वो दिखा देगा, वैसे, यह cloud का feature है, जो बहुत काम का है, जिसमें आप अपने cloud के account को भी directly यह file manager से access कर सकते हो, यह देखो, box, sugar, sin, dropbox, one drive, google drive, amazon s3, andex, mega cloud, media file, यह sub account को आप यह file manager से access कर सकते हो, सबोज आपको अपना dropbox यह file manager में शोग करना है, तो यहाँ पर आप क्लिक करके, आप dropbox के page पे ले जागा है, वैसे google drive असेस करना हो, तो आप google drive को, similarly आपको google drive असेस करना हो, तो google drive करके क्लिक करके, अपने user id पासवर्ट डाल के, authenticate कर देना है, तो आपके google drive में जितने भी files है, वह आप यह ES file explorer से access कर सकते हो, यह देखो, मैं google drive का try करता हूँ, configure करने के लिए, यह page load होगा, और बाद में authentication आजाएगा, जो आप कोई भी चीज़ डाउनलोड करना चाहते हो, तो जैसे आप separately uc browser में कैसा होता है, कि कोई download link पे क्लिक करो, तो और डाउनलोड हो जाता है, google chrome में भी कोई downloadable file है, उस पे क्लिक करते हो, तो वह download हो जाता है, वैसे ही download manager है, यहां पे कोई आप नया download कर सकते हो, या फिर कोई और फाइल हो, उसका URL यहां पाथ में डालके, डाउनलोड नाव करेंगे, तो वह download स्टार्ट हो जाएगा, documents, जो आपके file में, जितने भी document file होगी, वह display करेगा, network, जो LAN, FTP, Android TV, जितने भी device आपके, वह connected होंगे, को यहां से SS कर सकते हो, recycle bin feature, जो की computer में आता है, कोई file आप delete करते हो, तो वह पहले recycle bin में चली जाती है, बात में recycle bin में, मैंसे आप clean करते हो, तो ही वह file completely आपके phone से remove होगी, वनना, वह file recycle bin में ही पड़ी होगी, तो यह features बहुत काम का है, कि आप जब भी कोई file अपनी delete करते हो, और वह काम की है, तो आप वापे इस recycle bin में से restore कर सकते हो, view on PC, यह feature को use करके आप अपना device है, उसको computer में open कर सकते हो, जेंडर आता है, जो कि Wi-Fi से file transfer करता है, तो यह sender का option भी वैसे ही काम करता है, कि आप कोई भी file image जैसा कुछ भी Wi-Fi से transfer कर सकते हो, दूसरे mobile में directly, और इसके इतने feature समने देखे, और इसके setting में जाएंगे, तो setting मे अभी बहुत सारा option हमें configure करने को मिलेंगे, for example, हम देखेंगे कि इसका display setting में कैसा होना चाहिए, उसका SD card status बार में दिखाएंगे, या नहीं दिखाएंगे, SD card का size दिखाना है, USB plug-in message show करना है, नहीं करना है, वैसे बहुत सारा option हमें configure करने को मिलेंगे, clean up setting में, जो कि हमने catch clean किया था वो है, कि clean history on exit करेंगे, तो जितने भी history आपने open की होगी, वो सब clean हो जाएगी, clear catch on exit करेंगे, तो ये, अब जब भी ES file explorer open करके उसको close करते हो, उस तेम पे उसका catch clear हो जाएंगे, डिरेक्टरी setting जो है, उसको home directory कौन से select करने, ये तो by default वह सही रहता है, और आप इसको change भी कर सकते हो, कि download का कोई path है, तो उसको कौन से folder में store करेंगे, तो आप यहां से folder भी select कर सकते हो, search engine setting, कुछ नहीं, notification, इसमें कोई notification ये सा कुछ है, तो आप यहां से configure कर सकते हो, password setting, जो जिसमें से आप application को password protect कर सकते हो, backup setting, जो भी आपने कुछ setting किया है, यहां से आ सकते हो, download manager का setting कि कुछ disable करना हो, या फिर multi threat करना हो, recycle bin आपको रखना है, तो यहां से करेंगे, अगर आपको recycle bin का feature नहीं चाहिए, तो यह करेंगे, तो recycle bin रिम हो जाएगा, इसके अलवा इसके और भी बहुत सारे setting है, जैसे कि theme है, आपको और कोई theme भी select कर सकते हो, आपको अगर यह default theme पसंद नहीं आती है, तो वैसे ही Adblock का option है, जो कि मैंने अभी तक use नहीं किया है, तो use करने के बाद इसका separate इसका video बनाएंगे, local में जो कि home device, internal storage, जो भी है, वो यहां से display होगा, library, जो image है, music, movies, वो सब अलग अलग कर देता है, आप कोई भी music पे click करेंगे, त सब कि हमने देखा network, land, cloud, ftp, android, bluetooth, यह सब जितने भी connection है, आप यहां से access कर सकते हो, tools में, download manager, system manager, locker, music player, यह सब यहां से access कर सकते हो, recycle bin, enable, disable, यहां से कर सकते हो, अगर आपका phone root किया हुआ है, और आपकी file भी access करना चाहते हो, तो यह root explorer pick कि दर ही काम करता, यहां से आप enable करो तो यह अगर rooted device है, तो वो आपको root file भी access करना देगा, वरना आपको separately कोई root file explorer यह सा कोई file manager डाउनलोड करना पड़ेगा, लेकिन वह यह feature भी आपको यहां से मिल जाजा है, आपको gesture enable करना है, यह तो यहां से कर सकते हो, जैसे कि computer में hidden file आती है, वैसे इसमें भी hidden file होती है, जो आप code दिखा ही नहीं देती, लेकिन आप यहां से क्लिक करके वो hidden file भी show कर सकते हो, इसमें बहुत सारे वैसे feature है, जो कि मैंने यहां पर बताए भी नहीं होंगे, अगर आप कोई file manager डाउनलोड करना चाहते है, तो यह DS file explorer को जरूर से try कीजिगा, यह बहुत अच्छा explorer ह और मैं इसको 2-3 साल से यूज़ कर रहा हूँ, अगर आप यह file manager यूज़ कर रहे हो, अगर आप यह file manager यूज़ कर रहे हो, तो आप कोई file manager कैसा लग रहे है, इसका review आप नीचे comment में दीजिए, इसे और भी application के वीडियो जम बना दे रहेंगे, अगर आपको हमारे वीडिय तो इस चैनल को subscribe करें, यह वीडियो को like करें और अपना comment जरूर दे, यह वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद